हेलो फ्रेंड्स, UPSC 2023 के एग्जामिनेशन कैलेंडर जो है वो यहाँ पर जारी कर दिए गए हैं। यहाँ पर आप देखेंगे यूनियन पब्लिक सर्विस कमीशन, तो UPSC 2023 में जितने भी एग्जाम लेगी उसके एग्जाम डेट जो है यहाँ पर यूपीएससी की तरफ से जो है वो बता दिया गया है। यहाँ पर आप देखेंगे डेट ऑफ नोटिफिकेशन, मतलब नोटिफिकेशन का डेट जो है वो यहाँ पर आपका मतलब फॉर्म भरने का डेट जो है, और फिर लास्ट डेट आपका कब है और आपका एग्जाम मतलब कब जो है वो आपके कराए जाएंगे, यहाँ पर जो है यूपीएससी की तरफ से जो है वो बता दिए गए हैं। तो यहाँ पर कुछ डेट भी जो है वो देख सकते हैं जो कि बहुत ही ज़्यादा ज़रूरी है। यहाँ पर आठवें और नौवें पॉइंट पे देखेंगे तो आपका एनडीए और सीडीएस का है, तो एनडीए और सीडीएस दोनों के एग्जाम जो हैं वो आपके सोलह चार दो हज़ार तेईस को जो है वो आपके कराए जाएंगे, जो कि इक्कीस बारह दो हज़ार बाईस से आपके फॉर्म भरने मतलब स्टार्ट हो जाएंगे, जो और लास्ट डेट आपका दस एक दो हज़ार तेईस रहेगा। फिर उसके बाद आपका दसवें और ग्यारहवें पॉइंट पे देखेंगे जो कि सबसे ज़्यादा इंपॉर्टेंट यही है, मतलब सिविल सर्विसेज एग्जाम 2023 मतलब आईएएस का जो आपका एग्जाम है। और फिर उसके नीचे आप ग्यारहवें पॉइंट पे देखेंगे तो आईएफएस जो ifs मतलब इंडियन फॉरेस्ट सर्विस का एग्जाम है वो आपका जो है वो अट्ठाईस पाँच दो हज़ार तेईस को जो है वो आपके एग्जाम कराए जाएंगे, जो कि एक तारीख दूसरे महीने और 2023 से आपके फॉर्म भरने स्टार्ट हो जाएंगे, जो कि इक्कीस तारीख इक्कीस फरवरी 2023 तक जो है वो आपके फॉर्म भरने के लास्ट डेट रहेंगे, मतलब आईएएस और आईएफएस दोनों का। और जो कि आपका एग्जाम डेट जो है वो आपके अट्ठाईस पाँच दो हज़ार तेईस संडे के दिन जो है वो आपके ias 2023 के प्रीलिम्स के एग्जाम जो है वो आपके कंडक्ट कराए जाएंगे। तो यहाँ पर जो है यूपीएससी की तरफ से बाकी आप सभी डेट जो है वो देख सकते हैं, यूपीएससी जितना भी 2023 में एग्जाम कंडक्ट कराएगी। बाकी इसका पीडीएफ जो है आप यूपीएससी की ऑफिशियल वेबसाइट पर भी जाकर जो है इसको आप डाउनलोड कर सकते हैं। बाकी इस पीडीएफ को जो है वो हम टेलीग्राम पे शेयर कर दिए हैं, तो टेलीग्राम का लिंक जो है कमेंट बॉक्स में रहेगा, तो वहाँ से भी आप जाकर इस पीडीएफ को डाउनलोड करके जो है आप एग्जाम डेट जो है वो अच्छे से जो है वो देख सकते हैं। बाकी जो कोई भी अपडेट आता है तो हम शेयर कर देंगे। Thank you.